दोस्तों यह हमारे स्पॉंसर्स हैं अली में अकाउंटेंट्स अगर आपको GST नंबर लेना हो या अपनी ITR फाइल कराना हो या कोई भी टेक्स के लिए अकाउंटेंट की जरुवत हो तो इस नंबर पर कॉंटेक कर लेना है और यह भी हमारे स्पॉंसर्स हैं दकूल मोबाइल स्टोर अगर आपको डेली में रहते हो और मोबाइल पर्चेस करना हो तो आप रीच कर लो ना लक्षमी नगर के अंदर स्टोर है काफी अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा हलो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का इस चैनल के अंदर मेरा नाम है कम्पेरिजन करेंगे रेडमी 6 प्रो का रेडमी 6 के साथ जो कि शाउमी के ही दोनों मॉडल्स है और दोनों ही मॉडल्स बहूत अच्छे मॉडल्स हैं बहुत जादा 11,000 रुपे के आसपास भी मिल जाता है जिसके अंदर आपको 3GB और 32GB स्टोरेज मिलती है दोस्तो बात कर लेते हैं इन दोनों की स्पैसिफिकेशन के बारे में तो Redmi 6 Pro के अंदर जो आपको डिस्प्ले मिलेगी दोस्तों मिलेगी 5.84 इंचिस की और Redmi 6 के अंदर जो डिस्प्ले मिलेगी वो मिलेगी 5.45 इंचिस की तो दोस्तो बेजल लेस डिस्प्ले दोनों ही के अंदर है लेकिन Redmi 6 Pro के अंदर जो है डिस्प्ले वो है 9 इस्टू 9 की और Redmi 6 के अंदर जो है वो है 18 इस्टू 9 की दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं जैसे हैं लुकिंग वाइस बहुत अच्छे हैं दोनों के अंदर 2 GHz का OctaCode Processor मिल जाता है दोनों ही मुपाइस के अंदर 5 Megapixel का Front Camera मिल जाता है Redmi 6 Pro का जो Resolution है दोस्तो वो है 1080 x 2280 pixels का और Redmi 6 का जो resolution है दोस्तो वो है 720 x 1440 pixels का दोस्तो RAM जो है Redmi 6 के अंदर 3GB है और ये वाला जो variant है Redmi 6 Pro का उसके अंदर 4GB RAM है दोनों ही के अंदर आपको 8.1 Android का latest version मिल जाता है और दिजाइन के मामने में दोनों mobile side से काफी similar है कुछ जादा जादा changes नहीं है लेकिन back side से काफी changes आप देख सकते हैं और दोनों mobile के अंदर जो दोस्तो आपको इसके अंदर camera मिलेगा back side पे वो 12 plus 5 megapixel का मिलेगा तो camera दोनों ही mobile में same है लेकिन जो सबसे बड़ा difference जो है दोस्तो वो थोड़ा सा difference जो आ रहा है वो display का आ रहा है और Redmi 6 के अंदर आपको 3000 mAh की बैटरी मिलती है तो 3000 mAh की जो बैटरी होगी दोस्तो आपकी 6-7 महीन 8 महीने ठीक टाक चली है उसके बाद जो है आपको कम से कम जो मेरा personal experience MI के साथ आपको जो है अगर आपका heavy use है तो आपको दिन में दो बार चार्ज करनी पड़ेगी बाकी आप देख सकते हैं जो Redmi 6 Pro की डिस्प्ले है वो Full HD Plus डिस्प्ले है तो उसका look जो है वो कुछ जादा ही extreme है और जादा अच्छा लग रहा है आप खुद देख सकते हैं दोस्तों को अगर आपका budget जो है 8000 रुपे तक का है तो आप Redmi 6 ही ले पाएंगे अगर आपका थो इस प्रोग के टककर में लेकिन थोड़ा सा सके अंदर जो प्रोसेसर है वो प्रोसेसर थोड़ा कमजोर है स्ट्रैप्रेगन का 425 तो दोस्तों यही है दोनों की बॉड़ी जो है सके अंदर आपको मैटल की बॉड़ी मिल जाती है और वेड जो है Redmi 6 प्रोग का 178 ग्राम है और Redmi 6 का 146 ग्राम है दोस्तों शाओमी के जो मुबाइल होते हैं वो काफी अच्छे होते हैं यूज करने के अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आपका जो जैसा यूज है रेगुलर वैसा जो है आपको बहतरीन आप जो है उसको हर चीज के अंदर आपको बहतरीन प 22 तो दोस्तों स्टोरेज जो है इसके अंदर 32GB का है RAM 3GB है आप देख सकते हैं स्पीड में थोड़ा सा जो है ज्यादा वो Redmi 6 Pro इससे ज्यादा बढ़िया काम कर रहा है क्योंकि उसके अंदर 4GB RAM वाला वेरियंट है और इसके जो थोड़ी सी दोस्तों एक छोटी सी बात कर ल थोड़ा सा जो फोटो की जो मतलब पर्फॉर्मेंस होती है ना फ्लेश लाइट वाले जो फोटो होंगे आपको जा फिर टॉर्च यूज करोगे अपने मुवाहिल के आख यूज करोगे तो उसकी अजीब सी लाइट निकलती है क्योंकि दो लाइट जब मिक्स होके निकलत जाता है 9.6 वर्जिन दोनों ही मुबाइल के अंदर आपको मिल जाएगा दोस्तों बाकि इस वीडियो के अंदर इतना ही दोस्तों दोनों ही मुबाइल ठीक था कि अपनी जगा पर बिल्कुल सही है आप कोई सभी पर्चेस कर सकते हैं मैं आपको सज़ेस्ट करूंग अगर इस वीडियो के अंदर इतना ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों लाइक करके और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ की देखनी है टेक केर बाबाए